तो गाइस यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका फेसबुक अकाउंट हैक हो गया है और उसी फेसबुक अकाउंट से आपने अपना free fire account create किया हुआ था तो ऐसे में आप अपने free fire अकाउंट में भी लॉगिन नहीं कर पाते हो। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल में इसी तरह के टॉपिक को कवर करेंगे, आखिर किस तरीके से आप अपने free fire अकाउंट को अपने गूगल अकाउंट पर ट्रांसफ़र करवा सकते हो। तो जानने के लिए आज के इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। तो गाइस यहाँ पर ऐसा करने के लिए सबसे पहले आपको अपने गूगल के एप्लीकेशन में आना है, देन आपको यहाँ पर सर्च करना है free fire help centre. अब जैसे ही आप इस चीज़ को यहाँ पर सर्च करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो दूसरे नंबर पर आपको वेबसाइट देखने को मिलेगा जो कि होगा गरी, गरेना free fire का सबमिट ए न्यू रिक्वेस्ट, इसका टाइटल आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे जो गरेना का हेल्प सेंटर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने अकाउंट में साइन इन करना होगा। किसी दूसरे free fire अकाउंट का आप यूज़ कर सकते हो क्योंकि आपका free fire account hack हो गया है, तो कोई नया free fire अकाउंट आप बना सकते हो या फिर किसी अपने फ्रेंड का free fire अकाउंट का यूज़ कर सकते हो। यानी कि किसी भी free fire id से सबसे पहले यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। तो गाइस अब आप जैसे ही किसी एक free fire अकाउंट में लॉगिन करोगे सबसे ऊपर आपको यूजर नेम आपके अकाउंट का देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको आगे क्या करना है, नीचे आपको एक इस तरह का बॉक्स देखने को मिलेगा, सिंपल आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो आपका free fire अकाउंट किस ऐप में था, यहाँ पर एक जो है इंडिया का free fire है, एक इंडिया का free fire मैक्स है। तो जो भी आपका एप्लीकेशन था उस पर आपको क्लिक कर देना है। मान लीजिए मेरा free fire था तो मैं यहाँ पर सबसे पहले free fire पर क्लिक कर देता हूँ। तो इतना करने के बाद नीचे और भी डिटेल्स आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा free fire account U I D. यहाँ पर जो आपके free fire अकाउंट का यू आई डी है वो यहाँ पर खुद से ही ले लिया जाएगा। देन यहाँ पर आपको अकाउंट का नाइक नेम भी ले लिया जाएगा। तो अब आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टाइप ऑफ रिक्वेस्ट का, तो इसमें आपको सिंपल क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे कई सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो दूसरे नंबर पर आपको गेम कंसर्न का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा select the type of problem, तो सिंपल आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। देन कई सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। सबसे नीचे आपको टेक्निकल इशू का ऑप्शन दिखेगा, तो अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे एक आपको बॉक्स आएगा, इसे आपको टिक कर देना है। देन आपको नीचे आना है। अब यहाँ पर इस वीडियो का सबसे मेन पार्ट है जो कि आपको ध्यान से देखना होगा, जो कि होगा डिस्क्रिप्शन का। तो सिंपल नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे एक वेबसाइट का आपको लिंक मिल जाएगा। सिंपल आप जैसे ही वहाँ पर क्लिक करोगे आपको एक आर्टिकल मिल जाएगा जिसमें कि आपको इस डिस्क्रिप्शन में क्या लिखना है वो सारा कुछ डिटेल में बताया गया है। सिंपल आपको इस तरीके से उस पूरे जो मैसेज है उस पूरे मैसेज को आपको कॉपी करना है। यहाँ पर आप देख रहे हो इस तरह का कुछ मैसेज मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। तो आपको हेलो जहाँ लिखा हुआ है वहाँ से आपको मार्क लगाकर पूरा लास्ट तक आपको कॉपी कर लेना है। तो इतना करने के बाद आपको कुछ चेंजेस भी करना होगा। सिंपल आपको जो डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन है यहाँ पर आपको उसे पेस्ट कर देना है कॉपी कर कर हमारे वेबसाइट से। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर कुछ ऐसे ब्रैकेट्स में मैंने कुछ लिखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पर आप देखो इंटर फेसबुक डिटेल मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको अपने पुराने फेसबुक अकाउंट का डिटेल देना है, जो कि आपका पुराना फेसबुक अकाउंट है जो कि हैक हो चुका है। तो सिंपल आपको यहाँ पर ये जो ब्रैकेट है इसे आपको कट कर देना है। देन यहाँ पर आपको ना फेसबुक का डिटेल दे देना है। मान लीजिए आपके फेसबुक आईडी का नाम क्या था, यानी कि आपके फेसबुक आईडी का जो यूज़र नेम था वो आपको यहाँ पर दे देना है। आपके फेसबुक आईडी का जो आईडी कोड होता है वो आपको यहाँ पर दे देना है, नहीं तो आपका जो यूज़र नेम है, आपके अकाउंट का नेम है, वही आपको दे देना है। देन आपको लास्ट में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इंटर गूगल डिटेल। अब यहाँ पर आपको ये सारा कुछ कट कर देना है। देन यहाँ पर आपको अपने जीमेल आईडी का डिटेल दे देना है, यानी कि आपका जीमेल आईडी क्या है। आप अपने free fire अकाउंट को ट्रांसफ़र करवाना चाहते हो तो जो भी जीमेल आईडी आपके पास हो उसे आपको यहाँ पर दे देना है। अब दोस्तों इतना सब करने के बाद आप चाहो तो इसे अपने हिसाब से भी लिख सकते हो। अगर आपको लगता है कि आप इससे अच्छा लिख सकते हो तो आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हो, नहीं तो आपको इसी तरीके से बिल्कुल कर देना है जैसे मैंने आपको भी बताया है। तो नीचे आपको प्राइवेसी पॉलिसी का एक बॉक्स देखने को मिलेगा, इसे भी आपको टिक कर देना होगा। उसके बाद एक आपको लास्ट ऑप्शन दिखेगा जो कि होगा अटैचमेंट का। अब यहाँ पर आपको अपने फेसबुक अकाउंट का एक स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पर अटैच कर देना है। सिंपल आपको इसके बाद सबमिट का ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाएगा। अब आपको इसे सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। तो गाइस इतना सब करने के बाद अब आपको कुछ दिन का वेट करना है, एक हफ्ता या फिर एक महीने तक का टाइम लग जाता है आपको रिप्लाई आने में। जो भी आपने नया ईमेल एड्रेस इंटर किया है उस पर आपको मैसेज आ जाएगा कि आखिर आपका अकाउंट यहाँ पर ट्रांसफ़र हुआ या फिर नहीं हुआ। तो अब आपको सिंपल वेट करना होगा। तो गाइस जो भी डिटेल था वो मैंने आपको बता दिया है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा हमारे यूट्यूब चैनल को। तो गाइस आपसे मिलता है किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।